नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ पालक और मशरूम की बहुत ही स्वादिष्ट और बिल्कुल अलग तरीके से सब्जी। ये सब्जी खाने में जितनी स्वादिष्ट है, बनाना भी आसान है और हेल्दी तो बहुत ज़्यादा है। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो यहाँ पे देखिए मैंने पालक को अच्छे से वॉश किया, उसके बाद रफली काट लिया है और कट करने के बाद मैं यहाँ पे पालक को कढ़ाई में रख दे रही हूँ। उसके बाद मशरूम को अच्छे से धो लिया है और इस तरीके से साबुत मशरूम ही कढ़ाई में रख देंगे।
इसके बाद दो प्याज लेंगे और इस तरीके से कट करके रख देंगे।
उसके बाद मैंने रख दिया है दो टमाटर इस तरीके से कट करके। इसके बाद एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे, थोड़ा सा अदरक डालेंगे लगभग एक इंच के बराबर। उसके बाद मैंने यहाँ पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डाल दी है छिलके और यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। तो हाफ टी स्पून जीरा डाला है और वन टी स्पून मैंने साबुत धनिया डाली है। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम डालेंगे लौंग और इलायची। तो चार लौंग और दो इलायची डाल दी है, हरी वाली इलायची डाली है। उसके बाद हम डालेंगे एक से डेढ़ गिलास पानी। पानी डालने के बाद मैं इसे ढक दूंगी और पाँच से सात मिनट पकने दूंगी। आप इस तरीके से पालक और मशरूम बनाइए और देखिए कितना स्वादिष्ट लगता है, बच्चे भी खुश होके खाएंगे। तो यहाँ पे देखिए पाँच मिनट तक हो गया है और ये जो सब्जी है अच्छे से बॉयल हो गई है और सारी चीज़ें सॉफ्ट हो गई हैं। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद करूंगी और ये जो सब्जी है इसे पूरी तरीके से ठंडा होने दूंगी, यानी इनका जो हमने बॉयल किया है उसमें से हम सिर्फ मशरूम निकालेंगे। तो इस तरीके से मशरूम को अलग प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। आप एक बार इस पालक के मौसम में इस सब्जी को ज़रूर बनाइए, आपके घर में सबको बहुत पसंद आएगी। यहाँ पे देखिए मशरूम निकालने के बाद मैं इस तरीके से ठंडा होने के बाद मशरूम को कट कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से मशरूम को, सारे मशरूम को मैंने कट कर लिया है। और अब क्या करेंगे, जो हमने पानी में सब्जी उबाली थी वो पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है, तो मैं इसे इस तरीके से छान लूँगी। छानने के बाद इसका पानी अलग हो जाएगा और सब्जियाँ अलग हो जाएंगी। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इस पानी को हम ग्रेवी में यूज़ कर लेंगे। और इन सब्जियों को हम मिक्सर जार में डालेंगे और बहुत अच्छे से महीन ग्राइंड कर लेंगे। मैंने इसमें बहुत सारे मसाले डाले हैं जिनका स्वाद इस तरीके से ग्राइंड करने के बाद सब्जी में बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे देखिए हमने खूब अच्छे से इसको ग्राइंड करके पेस्ट बना लिया है और अभी से इसकी ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। अब हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई और इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो लगभग टू टेबल स्पून सरसों का तेल मैंने यहाँ पे डाल दिया है और तेल को गर्म होने देते हैं। तेल के गर्म होने के बाद मैंने थोड़ी सी हींग डाली और हींग डालने के बाद मैंने हल्दी डाला है। उसके बाद मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है और उसके बाद ये जो हमने पेस्ट बना के रखा था उसे डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जब हम हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च डालते हैं तो आपको गैस की फ्लेम जो है ना बिल्कुल कम पे रखनी है ताकि हमारे मसाले जले ना।
यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज किया है। आप चाहें तो जब सब्जी को उबाल रहे हो तो उसमें हरी मिर्च का, का भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसके बाद मैंने डाल दिया है नमक और नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन मसालों को थोड़ी देर पकने देंगे ताकि इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाए। थोड़ी देर पकने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वन कप मटर। मटर ऑप्शनल है पर आजकल मटर मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल रही है, तो आपके पास अगर मटर है तो इसमें ज़रूर डालें, बहुत ही टेस्टी लगता है। मटर डालने के बाद मैं डाल रही हूँ मशरूम। जो मशरूम हमने कट करके रखे थे उसे डाल दिए हैं मैंने। और मटर और मशरूम को हम एक से डेढ़ मिनट तक इसी तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। तो ये देखिए मैंने चला दिया है यहाँ पे मटर और मशरूम को और इसे थोड़ी देर तक पकने देंगे। अब मैं इसे ढक के चार से पाँच मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाऊंगी ताकि ये जो हमने मशरूम डाला है और मटर डाली है अच्छे से पक जाएं। मशरूम पहले से ही पका हुआ है और मटर हमारी बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। तो इन दोनों चीज़ों को हमने चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे पकने दिया है। उसके बाद हम इस तरीके से हटा देते हैं ढक्कन को और अब डालेंगे ये पानी। जो पानी हमने सब्जियों का छान के रखा था वो पानी है। इसमें बहुत सारे विटामिन्स हैं, आयरन है, तो इस पानी को आप फेंके नहीं, इसका यूज ज़रूर करें ग्रेवी बनाने में। तो मैंने ये सारा पानी इसे ग्रेवी बनाने में डाल दिया है। अगर आपको ग्रेवी अभी भी गाढ़ी लग रही हो तो थोड़ा सा पानी का और यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए उसके बाद मैंने एक से डेढ़ मिनट तक ढका था मीडियम फ्लेम पे और ये देखिए सब्जी, देखिए सब्जी बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुई। आप इस सब्जी को रोटी से खाएं, पराठे से खाएं, पूड़ी से खाएं या फिर चावल से, हर चीज़ों के साथ यह सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय दोस्तों।